नमस्कार, भारत के पहले digital mobile news channel Metro TV में आपका स्वागत है। मैं हूं अनामिका। बुलेटिन की शुरुआत करते हैं आज की हेडलाइन से। राज्यसभा में अगस्ता वेस्टलैंड पर हंगामा, कांग्रेस सांसद वेल में पहुंचे, चुनावी मुद्दा बनाने पर पीएम से माफी मांगने को कहा। हरीश रावत ने बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह और कैलाश विजयवर्गीय को दी नार्को टेस्ट की चुनौती। भ्रष्टाचार के आरोप और स्टिंग में नाम आने के बाद नेताओं को ललकारा। फास्ट ट्रैक होंगे 10 साल पुराने केस, मिशन मोड में होगी सभी मामलों की सुनवाई, ढाई लाख से ज्यादा कैदियों को मिलेगी राहत। कर्मचारियों की संख्या में कटौती करेगी भारतीय वायुसेना, नॉन कम्बैट सेक्शन पर आर्मी चीफ की नजर, अगले तीन महीने में तैयार होगा रोड मैप। और आज सूरज के चेहरे पर दिखेगा काला तिल, मर्करी ट्रांजिट का अनोखा नजारा, पृथ्वी और सूर्य के बीच से गुजरेगा बुध, पूरे भारत में दिखेगा नजारा। सदन के उच्च सदन राज्यसभा में एक बार फिर अगस्ता वेस्टलैंड को लेकर हंगामा हुआ। कांग्रेस सांसदों ने वेल में पहुंचकर हंगामा किया। इतना ही नहीं, कांग्रेस ने कहा कि इस मामले को चुनावी मुद्दा बनाने के लिए पीएम नरेंद्र मोदी राज्यसभा में माफी मांगे और इस पर बयान दे। गौरतलब है कि हाल ही में तमिलनाडु में चुनावी रैली करते हुए पीएम मोदी ने वीवीआईपी चॉपर लैंड डील के मुद्दे को उठाया था। संसद में बीजेपी सांसद किरीट सोमैया कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी के दामाद रॉबर्ट वाड्रा लैंड डील का मुद्दा उठाएंगे। उन्होंने इसे लेकर लोकसभा में नोटिस दिया है। बीजेपी बीकानेर जमीन सौदे को लेकर भी कांग्रेस को घेरेगी। उत्तराखंड में चल रहे राजनीतिक संकट के बीच सत्ता से बेदखल किए गए मुख्यमंत्री हरीश रावत ने बीजेपी को एक और चुनौती दी है। रावत ने बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह से लेकर कैलाश विजयवर्गीय, अनिल बलूनी और श्याम जाजू जैसे नेताओं को नार्को टेस्ट के लिए चुनौती दी है। बीजेपी की ओर से लगातार भ्रष्टाचार के आरोप लगाए जाने और स्टिंग ऑपरेशन में नाम सामने आने पर हरीश रावत ने कहा कि वो नार्को टेस्ट के लिए तैयार है। बीजेपी नेता भी आगे आकर ऐसा करके दिखाएं। उन्होंने कहा, उत्तराखंड में अब हालात ऐसे हैं कि यहाँ ब्लैकमेलर और स्टिंगरों का बोलबाला हो गया है। ऐसे में ये सही समय है सब कुछ साफ करने का। स्टिंग में घिरे रावत को सोमवार को दिल्ली में सीबीआई पूछताछ में शामिल होना था, लेकिन उन्होंने फ्लोर टेस्ट को देखते हुए फिलहाल इसके लिए मोहलत मांगी है। न्याय की आस में सालों से देश की जेलों में कैद लोगों के मामलों को फास्ट ट्रैक करने का फैसला लिया गया है। देश की टॉप जजों की ओर से लिए गए इस फैसले से उन लाखों कैदियों को राहत मिलने की उम्मीद है जो सालों से जेल की सलाखों के पीछे है और दोषी ठहराए जाने के बाद मिलने वाली संभावित सजा से भी ज्यादा वक्त जेल में गुजार चुके हैं। नई योजना के तहत 10 साल से न्याय की राह देख रहे कैदियों के मामलों को प्रमुखता से सुना जाएगा। आंकड़ों के मुताबिक ऐसे मामलों में देश को एक हज़ार तीन सौ सतासी जेलों में करीब दो लाख अस्सी हज़ार लोग कैद हैं। विचाराधीन कैदियों की संख्या देश में कुल कैदियों की संख्या की दो तिहाई है। आज एक अनोखी खगोलीय घटना होने जा रही है। ये खगोलीय घटना है बुध पारगमन यानी मरकरी ट्रांजिट। दोपहर को ये खगोलीय घटना शुरू होगी। बुध पारगमन की खगोलीय घटना पूरे भारत में देखी जा सकेगी। पिछली बार ये खगोलीय घटना 2006 में हुई थी। बुध पारगमन वो खगोलीय घटना है जिसमें सूरज और पृथ्वी के बीच से होकर बुध ग्रह गुजरता है और तीनों आकाशीय पिंड एक सीधी रेखा में होते हैं। ऐसे में बुध ग्रह सूरज के गोले पर एक छोटी सी काली बिंदी की तरह नजर आता है। सूरज के गोले के मुकाबले बुध ग्रह का कोणीय आकार काफी कम होता है, लिहाजा बुध ग्रह एक छोटी सी काली बिंदी की तरह दिखता है। उत्तराखंड विधानसभा से कांग्रेस के नौ बर्खास्त विधायक बहुमत परीक्षण में अपना वोट नहीं दे सकते हैं। नैनीताल हाईकोर्ट ने आज अपना बड़ा फैसला सुनाते हुए बागी विधायकों की अर्जी खारिज कर दी है। हाईकोर्ट में न्यायमूर्ति यूसी ध्यानी की एकल पीठ ने आज सुबह अपना फैसला सुनाया। 18 मार्च को विधानसभा में मनी बिल पारित होने के दौरान हुए घटनाक्रम के बाद स्पीकर गोविंद सिंह कुंजवाल ने कांग्रेस के नौ विधायकों को बर्खास्त कर दिया था। इन विधायकों ने हाईकोर्ट में दो अलग-अलग याचिकाएं दायर कर स्पीकर के आदेश को चुनौती दी थी। हाईकोर्ट का फैसला आने के तुरंत बाद बागी विधायकों ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर कर दी है। इस याचिका पर आज दोपहर ही सुनवाई होने की उम्मीद है। उत्तराखंड में कांग्रेस फ्लोर टेस्ट में ताकत दिखाने का कोई मौका नहीं छोड़ना चाहती। यही वजह है कि विधायकों की खरीद फरोख्त के आरोप में घिरे हरीश रावत सोमवार को सीबीआई पूछताछ के लिए दिल्ली नहीं पहुंचे। उन्हें जिस फ्लाइट से आना था वो उसमें सवार नहीं हुए। इस मामले में पूर्व संसदीय कार्य मंत्री और कांग्रेस नेता इंदिरा हृदयेश ने कहा, कल हरीश जी को फ्लोर टेस्ट में बहुमत साबित करना है। उन्हें सुप्रीम कोर्ट के आदेश का पालन करना है। फ्लोर टेस्ट से पहले विधायकों से बातचीत करना और उन्हें पूरा प्रोसेस समझाना भी काफी अहम काम है। वह दिल्ली जाने की स्थिति में नहीं है। हरीश रावत ने पेशी के लिए सीबीआई से थोड़ा और वक्त मांगा है। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने एक बार फिर पीएम मोदी पर हमला बोला। केजरीवाल ने रविवार को कहा कि गांधी परिवार के पास मोदी जी के बारे में कुछ राज है और इसी कारण वो गांधी परिवार के किसी सदस्य के खिलाफ कभी कार्रवाई नहीं कर पाएंगे। ये बात केजरीवाल ने अपने ट्विटर अकाउंट पर एक पोस्ट करके बयां की। केजरीवाल ने रविवार को ट्वीट किया, सूत्रों के मुताबिक गांधी परिवार के पास मोदी का एक ऐसा राज है जिस कारण पीएम मोदी गांधी परिवार के किसी भी सदस्य के खिलाफ कोई कदम नहीं उठा पाएंगे, लिहाजा वे उनसे डरते हैं। केजरीवाल ने कहा था कि प्रधानमंत्री ने सोनिया गांधी को गिरफ्तार करने की हिम्मत नहीं है।
और दोनों पार्टियों की भ्रष्टाचार में मिलीभगत है। अगर आप रसोई गैस सिलेंडर पर सब्सिडी लेना चाहते हैं तो आपको अपने एलपीजी डीलर के पास इनकम टैक्स रिटर्न की कॉपी जमा करानी होगी। सूत्रों के मुताबिक केंद्र सरकार जल्द ही इस व्यवस्था को लागू करने वाली है। दरअसल केंद्र सरकार की गिव it up scheme को बहुत जल्द कामयाब नहीं मिली है। ऐसे में पेट्रोलियम मंत्रालय ने central board of direct taxes से मंत्रालय से नई व्यवस्थाएं करने के लिए कह दिया है। इससे उन लोगों की पहचान करने में आसानी होगी जिनकी सालाना आय 10 लाख रुपए से अधिक है। भारतीय सेना नॉन कॉम्बैट सेक्शन में कर्मचारियों की संख्या कम करने की तैयारी कर रही है। सेना प्रमुख जनरल दलबीर सिंह सुहाग ने इस पर एक टीम बनाकर स्टडी करने के लिए आदेश दिए हैं। इस फैसले की वजह खर्च कम करना और सेना को सही आकार में लाना है। आर्मी चीफ ने अपने एक सीनियर मोस्ट जनरल को इस पर अगस्त तक अपनी सिफारिशें देने के लिए कहा है। बताया जा रहा है कि स्टाफ कम करने का रोड मैप अगले तीन महीनों में तैयार कर लिया जाएगा। जनरल सुहाग का ये आदेश पीएम मोदी के उस बयान के पाँच महीने बाद आया है, जब उन्होंने कहा था कि आधुनिकीकरण और सेना को एक साथ बढ़ाना मुश्किल काम है और गैर जरूरी लक्ष्य है। राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में बीते दिनों पुलिस की स्पेशल सेल ने आतंकी हमले के मद्देनजर जैश ए मोहम्मद के तेरह संदिग्धों की गिरफ्तारी की थी। कल इनमें से छह लड़कों को सशर्त छोड़ दिया है, जबकि चार को शनिवार को ही छोड़ दिया गया था। इन सभी से हर दिन अपनी फैमिली के साथ सेल के ऑफिस आने को कहा गया है। स्पेशल सेल के मुताबिक लड़कों को सुधरने का मौका दिया गया है, जबकि जांच में एक अहम बात ये सामने आई है कि जैश के मुखिया मौलाना मसूद अजहर का भाई तलहा भी लड़कों से व्हाट्सएप के जरिए जुड़ा हुआ था। तलहा का नंबर एक्टिव है और वो इन लड़कों से व्हाट्सएप पर बात कर रहा था। मध्य प्रदेश के उज्जैन में चल रहे सिंहस्थ कुंभ में आज दूसरा शाही स्नान हो रहा है। इसके लिए देश दुनिया से करीब 25 लाख श्रद्धालुओं के यहां पहुंचने की संभावना है। रामघाट पर सुबह शाही स्नान के कवरेज के लिए पहुंचे स्थानीय पत्रकारों की पुलिस के साथ झड़प हुई, जिसके बाद स्थानीय पत्रकार धरने पर बैठ गए। सिंहस्थ कुंभ में बीते दिनों आंधी और तेज बारिश में तबाही मचाई थी। इससे सबक लेते हुए प्रशासन ने कोई कसर नहीं छोड़ी है। शाही स्नान के दौरान किसी तरह की अव्यवस्था ना हो, इसलिए घाट के आसपास पुलिस तैनात किए गए हैं। मेला क्षेत्र में मेडिकल सुविधा की भी व्यवस्था की गई है। नेपाल सरकार की ओर से नई दिल्ली में तैनात अपने राजदूत दीप कुमार उपाध्याय को वापस बुलाने के आदेश दिए जाने के बाद भी वो राष्ट्रीय राजधानी में जमे हुए हैं। बताया जा रहा है कि उपाध्याय ने इस बात से भी इनकार किया है कि उन्होंने भारत के साथ मिलकर नेपाल में केपी शर्मा ओली की सरकार गिरने की कोशिश की।
इस बात से भी इनकार किया है कि उन्होंने भारत के साथ मिलकर नेपाल में केपी शर्मा ओली की सरकार गिराने की कोशिश की। नेपाली दूतावास के सूत्रों ने बताया कि राजदूत को वापस बुलाए जाने के मुद्दे पर हमें कोई आधिकारिक सूचना नहीं मिली है। मीडिया में ही ऐसी खबरें आ रही है, इसलिए वह अपनी मौजूदा स्थिति में बने हुए हैं। टीवी अभिनेत्री प्रत्यूषा बनर्जी की खुदकुशी मामले में आरोपी राहुल राज ने पहली बार अपनी चुप्पी तोड़ी और प्रत्यूषा के माता-पिता पर बेटे के पैसों को लेकर गंभीर आरोप लगाए, जबकि प्रत्यूषा की मां शोमा बनर्जी और पिता रमेश बनर्जी ने ऐसे सभी आरोपों को खारिज किया है। अभिनेत्री के माता-पिता ने कहा, जो भी आरोप लगाए गए हैं सभी गलत है। बैंक स्टेटमेंट से क्लियर हो जाएगा कि किसने पैसा निकाला। शुरुआती दिनों में हमारा जॉइंट अकाउंट था, बाद में सिर्फ मां के साथ अकाउंट था। बीजेपी शासित राजस्थान के स्कूलों की आठवीं कक्षा में पढ़ने वाले छात्रों को अब स्वतंत्रता संघर्ष या आज़ादी के बाद के भारत में देश के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के योगदान के बारे में नहीं पढ़ाया जाएगा। आठवीं कक्षा के सामाजिक विज्ञान की किताब से नेहरू और उनके योगदान से जुड़ी जानकारियां हटा दी गई है। कांग्रेस ने राज्य सरकार के इस फैसले पर कड़ी आपत्ति जताई है। राजस्थान प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष सचिन पायलट ने कहा, ये एक सोची समझी रणनीति है। आरएसएस बीजेपी का साफ एजेंडा है कि नेहरू और ऐसे अन्य कदावर नेताओं के योगदानों को मिटा दिया जाए। ये पाठ्य पुस्तकों से छेड़छाड़ की उनकी नापाक कोशिश है। अरबपतियों की बाढ़ और किसी भी तरीके से पूंजी बढ़ाने की प्रवृत्ति ने भारत को क्रोनी कैपिटलिस्ट देशों की सूची में नौवें स्थान पर ला खड़ा किया है। The economist के ताजा अंक में जारी क्रोनी कैपिटलिस्ट सूचकांक के अनुसार क्रोनी पूंजी वैश्विक जीडीपी और कुल अरबपतियों की पूंजी के अनुसार तेजी से बढ़ी है। अध्ययन में कहा गया है, उत्साहजनक रूप से भारत संभवतः अपनी गतिविधि को साफ कर रहा है। साल 2008 में क्रोनी संपत्ति जीडीपी के 18% पर पहुंच गई थी, जो रूस के बराबर है। आज ये जीडीपी का 3% है, जो ऑस्ट्रेलिया के स्तर के बराबर है। एक और वर्जना को तोड़ते हुए देश का सबसे बड़ा अर्धसैनिक बल सीआरपीएफ नक्सल प्रभावित राज्यों में नक्सल विरोधी अभियानों के लिए 560 से अधिक महिला कमांडो की तैनाती करने जा रहा है। राजस्थान के अजमेर में स्थित इस बल के प्रशिक्षण केंद्र से पाँच सौ सड़सठ महिलाओं के बैच के पिछले हफ्ते पास आउट होकर निकलने के साथ ही देश के आंतरिक सुरक्षा के क्षेत्र में सबसे चुनौतीपूर्ण रण क्षेत्र में इतनी बड़ी संख्या में महिला कर्मियों की तैनाती की महत्वाकांक्षी योजना आगे बढ़ी है। पूरे बैच को कंपनी फॉर्मेशन शैली में नक्सल प्रभावित क्षेत्रों में चरणबद्ध तरीके से तैनात किया जाएगा। कंपनी फॉर्मेशन का मतलब एक बार में 100 कर्मियों को तैनात करना है। अक्षय तृतीया के मौके पर सोमवार को गंगोत्री, यमुनोत्री और केदारनाथ के कपाट श्रद्धालुओं के लिए खोल दिए गए हैं। इसके साथ ही गढ़वाल हिमालय की प्रसिद्ध वार्षिक चारधाम यात्रा शुरू हो गई है।
आधिकारिक सूत्रों ने कल को बताया कि उत्तरकाशी जिले में गंगोत्री और यमुनोत्री मंदिर और रुद्रप्रयाग जिले में स्थित केदारनाथ मंदिर के कपाट खुलने के संबंध में सभी तैयारियां पूरी कर ली गई है। एक अन्य धाम चमोली जिले में स्थित बद्रीनाथ मंदिर के कपाट भी 11 मई को श्रद्धालुओं के लिए खुलेंगे। हेल्थ बिजनेस में हमेशा सबसे आगे रहने वाले योग गुरु बाबा रामदेव अब टीवी रियलिटी शो में हाथ आजमाने जा रहे हैं। योग को पहचान दिलाने में अहम योगदान देने वाले रामदेव ने अभी आयुर्वेदिक प्रोडक्ट्स बना रहे हैं। इसके साथ ही हाल ही में नूडल्स वार के दौरान ये उसमें कूद पड़े थे और अपने नूडल्स लॉन्च कर दिए। बाबा रामदेव ने अपने ट्विटर अकाउंट में जल्द आ रहे भजन गायन रियलिटी टीवी शो की घोषणा की है। शो का नाम भजन रत्न रखा गया है। शो को जज करेंगे पद्मश्री गायक अनूप जलोटा। इन्हें भजन सम्राट के नाम से भी जाना जाता है। विशाखापट्टनम में रविवार को सनराइजर्स हैदराबाद और मुंबई इंडियंस के बीच खेले गए आईपीएल मैच के दौरान दिलचस्प नजारा देखने को मिला। मुंबई इंडियंस के खिलाफ तेईस गेंद पर उनतालीस रन की अच्छी पारी खेलने के बाद युवराज ने सचिन तेंदुलकर के पैर छुए। इस दौरान सचिन ने मुस्कुराते हुए युवराज को रोकने की कोशिश की। सोशल मीडिया पर यह फोटो वायरल हो गई है। युवराज सिंह सचिन को क्रिकेट का भगवान मानते हैं। इससे पहले भी वो कई बार सचिन के पैर मैदान पर छू चुके हैं। पिछले साल आईपीएल में दिल्ली के लिए खेल रहे युवी ने सचिन के पैर छुए थे। खबरों के सफर में फिलहाल इतना ही। देश दुनिया की पल पल की खबरें हम आप तक पहुंचाएंगे एक नए अंदाज में आपके मोबाइल फोन के माध्यम से। तो आप जुड़े रहिए मेट्रो टीवी से। तब तक के लिए नमस्कार।